Hi my friends, welcome on my channel maths with Arna. जैसा कि आप देख सकते हैं आज का क्वेश्चन भी क्लास टेन से ही है और क्लास टेन के बच्चे तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो मेरी अब वीडियोस होंगी वो ऑलमोस्ट क्लास टेन से ही होंगी और मेनली rsaggarwal के क्वेश्चंस जो थोड़े डिफ़िकल्ट से हैं उन वो ही क्वेश्चन होंगे और सैम्पल पेपर भी जो है मैं अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस जो है सैम्पल पेपर भी सॉल्व करके डालूंगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्लास टेन स्टूडेंट्स। और चलो हम अपना क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। Arithmetic progression का है। A spiral is made up of successive semicircle with center alternatively at A and B. हमने क्या कहा कि हम ना spiral बना रहे हैं, तो spiral कुछ इस टाइप का होगा, ठीक है, क्योंकि spiral है। उसमें हम क्या ले रहे हैं, जो सेमी सर्कल है उसका सेंटर या तो ए होगा या बी होगा। इस तरीके से हम फॉर्म्ड कर रहे हैं। Starting with centre A, radii जो होंगी 0.5 centimetre, 1 centimetre, 1.5 centimetre, 2 centimetre, इस तरीके से होंगी, ठीक है, इन द गिवन फिगर। तो टोटल लेंथ निकालने spiral की, अगर हम 13 semicircles बनाए तो कितनी होगी। देखो जो spiral की लेंथ होगी 13 सेमी सर्कल बना रहे हैं और हर सेमी सर्कल की जो लेंथ है वो 0.5 इंक्रीज हो रही है, ठीक है। पहले की होगी 0.5, दूसरे की रेडियस होगी 1, तीसरे की रेडियस होगी 1.5, इस तरीके से होगा। और हमें 13 सेमी सर्कल की लेंथ निकालनी है, यानी कि हमें एस थर्टीन निकालना है। तो पहले हमें इसकी टर्म पता होनी चाहिए। तो इसकी पहली जो टर्म होगी वो आर वन ना होके एल वन होगी, length of first semi circle. फिर एल टू, जो इसका टी टू होगी वो एल टू होगी, length of third semi circle. तो इस तरीके से ना हम एक ap फाइंड कर लेते हैं। तो लेट हम मान लेते हैं L one, L two, L three up to dot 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 L thirteen, क्योंकि थर्टीन कह दिया इसने, टर्म थर्टीन कह दी। Be the length of thirteen consecutive semicircles, ठीक है, इन सेमी सर्कल की लेंथ होगी। और रेडियस क्या है, and the radii are and their corresponding radii are, वो क्या है, देखो 0.5 पहले की, 1 दूसरे की, 1.5 सेंटीमीटर लगा दो तीसरे की, 2 सेंटीमीटर, इस तरीके से होंगी, ठीक है। तो हम पहले इसकी टर्म निकाल लेते हैं। तो देखो जो एल वन होगा वो होगा लेंथ सेमी सर्कल है, पूरे सर्कल की सरकमफ्रेंस होती है, यानी कि लेंथ होती है 2 पाई आर, सेमी सर्कल की होगी पाई आर, तो पाई आर वन कह दो, पाई की वैल्यू ऐसे ही रहने दो, 0.5 इज इक्वल टू, ठीक है, वन बाय टू, यानी कि पहले सर्कल की लेंथ होगी pi by two centimetre. L two हम निकालेंगे, that is pi R two is equal to pi into one is equal to pi centimetre. हम एल थ्री निकालेंगे, pi R three is equal to pi into 1.5 by ten, यानी कि थ्री पाई बाय टू सेंटीमीटर। इस तरीके से चलता जाएगा। तो हम ए और डी निकाल लेते हैं इसका। तो देखो ए तो होगा एल वन के इक्वल उस ए पी का, तो ए हमारा एल वन के इक्वल है तो पाई बाय टू होगा। और डी भी क्या होगा, डी होगा L two minus L one, यानी कि pi minus pi by two, वो भी कितना आएगा भाई, पाई बाय टू आएगा। ए और डी पता चल गया। हमें निकालना है एस थर्टीन, तो हम एस थर्टीन निकाल लेते हैं। तो एस थर्टीन होगा आपका thirteen by two, two A plus thirteen minus one into D होगा, thirteen by two, two into pi by two plus twelve D. D भी कितना है, पाई बाय टू है, टू से टू कटा, टू सिक्स जा twelve, thirteen by two into six और one seven pi, thirteen by two, pi की वैल्यू कह रहा है यूज करो twenty two by seven, seven से सेवन कैंसिल हुई टू इलेवन। और जब तुम थर्टीन की मल्टीप्लाई इलेवन से करोगे, जब तुम थर्टीन की मल्टीप्लाई, सॉरी ये तो मेरा देखो यहाँ पे बता देती हूँ, two into pi by two plus twelve into pi by two आएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू से टू कैंसिल आउट करा, यहाँ बचा पाई, यहाँ बचा सिक्स पाई सेवन पाई। इसमें कह रहा है क्वेश्चन में पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन लेनी है, तो मैंने पाई की वैल्यू रख दी, सेवन से सेवन कैंसिल आउट, टू इलेवन जा ट्वेंटी टू, और थर्टीन इंटू इलेवन आपका होता है वन फोर थ्री, यानी कि वन फोर्टी थ्री सेंटीमीटर क्या होगी आपकी टोटल स्पाइरल की लेंथ होगी जब वो तेरह बार घूमेगा। होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.